सबी को मेरा तुमस्कार, आज हम कव्षामों में आरागना कविता पढ़ेंगे जिसके कवी है वसन पापड और कविता का प्रकार है ताथना भी वसन पापड जी मराथी के वरिष्ट कवी है उनका जन्म 25 जुलाई 1922 में हुआ था वसन पापड जी ने अपनी कविताओं में मान्दिय सम्वेदना को उजागर किया है और तेश भक्ति को भी उन्होंने अपनी कविता में उजागर किया है ऐसे ही महार मराथी के वरिष्ट कवी का दुखत निधन 17 सिकंबर 2002 में विवा था अब हम आगे कविता का भावार देखेंगे आराजना कविता का भावार देखेंगे से पहले मैं आपको कुछ बताना चाहती हूँ कि आराजना कविता में कभी ने मारिवियती ऐसी वेदना समाज में कुछ ऐसे जो रित रिवाज है हमारे समाज की जो उनिया है और हम सभी लोग एक साथ में मिलकर कैसे देश और दुनिया में काम कर सकते हैं उसके बारे में हमें कभी ने बताया है विश्व पंधुद्वती भावना सभी को हमें हम सब एक खुटू है उसी भावना को लेकर ही हमें आगे बता है यह बार कविता में कविने बताई है तो अब हम कविता का भावार समझेंगी उससे पहले मैं आपके सामने दो अंगिया गुभराऊंगी देग मन दिल चीत मन दिल एक दीले प्राधना सत्य सुन्दल मागय दी नीत्य हो आराधना विद्यान दिमित्रो आराधनागा अल्खोगा फुजाः पंक्ति का भावार समझें से पहले हम शब्दो के कुछ अर्ण समझेंगे तो देन यानि शरीर, चीत यानि मन, प्राधना यानि निभेदन, सुंदल यानि शीव, मांगर यानि कि मंगर काली सुंदल, नीत्य यानि फ्रइदी तो अब हम बंदी का भवार समझेगे तेह मंदी यानि की शरे रुपी मंदीर चीत मंदीर यानि की मल रुपी मंदीर एक ही प्रावना करनी है, इस पक्धी में कवी कहते हैं कि हमें मन रूपी मंदिर से, शरीर रूपी मंदिर से हमें एक ही प्रावना करनी है, जो सत्य है, जो सुंदर है, सुंदर यानि की सीव, जो मंगल कारी है, उसी की हमें धाखना करनी है, नित्य हमें उसी की पुजा करनी है, तो विध्यात्मित्रों आगे का हम आगे की वीडियो में देखेंगे